Hello everyone, welcome to my channel Shraddha's fashion hub. Friends, इस सूट की कटिंग आ, मैं लास्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। तो इसे इजी वे में कैसे स्टिच करेंगे, बिल्कुल बुटीक स्टाइल हम सूट बनाने वाले हैं विथ दुपट्टा। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले जो हमने ये पट्टी अलग की थी, रिमूव की थी, इसे मैंने नाप के देखा है। ये थोड़ी सी लंबी लग रही है मुझे, 15 इंच की है, तो ये काफ़ी नीचे तक आएगी। तो मैं इसमें से ऊपर से लगभग ढाई इंच कट कर दूंगी और उसके बाद इसे हमें सेंटर में लगाना है, सूट के सेंटर में लगाना है। तो कैसे हम लगाएंगे, आ, ये देखिए, आ, जो सूट का सेंटर है वहाँ पर इस तरह से एक मार्क ले लेंगे और इसी मार्क पर हम पट्टी का सेंटर रखेंगे और इस तरह से निशान लगाने के बाद जो हमने कुर्ती पे निशान लगाया था वहाँ पर एक पिन की हेल्प से हम इसे फिक्स कर लेंगे। ये इस तरह से करने से पट्टी भी स्ट्रेट आएगी और हमारा काम भी इजी हो जाएगा। तो इतना करने के बाद अब मैं साइड से यहाँ पर इसे सिलकर स्टिच कर दूंगी। इसमें ये फिक्स कर देंगे। पट्टी फिक्स करने के बाद ही हम इस पर नेक बनाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने आधा पार्ट आपको लगा के दिखा दिया है और इसी तरह से हम बाकी की जो सिलाई है वो पूरी कर लेंगे। अब इसके बाद हमें नेक तैयार करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने ये एक बुकरम यानी फ्यूज़ पेपर लिया हुआ है और इसे मैंने कैसे बनाया है ये देखिए। जब हमने नेक कट किया था तो मैंने आपसे कहा था कि हमें ये कपड़ा संभाल के रखना है, उसी के अकॉर्डिंग मैंने यहाँ निशान लगाया और आ, बिल्कुल इसी तरह से बैक का निशान लगाया और इस पट्टी के बाहर की तरफ एक एक इंच एक्स्ट्रा रखकर मैंने ये आ, नेक के लिए निशान लगा लिया है। ये ओवरलैप है, यानी कि ये आ, जो बुकरम है वो फोल्डेड है बीच में से। जब हम इसे खोलेंगे तो ये डबल हो जाएगा, यानी पूरा सर्कुलर हो जाएगा। और बहुत से लोगों की क्वेरी आई कि कटिंग करने के बाद नेक फैल जाता है, तो उसका एक सोल्यूशन है। ये देखिए, जब हम नेक कट करेंगे तो हम इसे पूरा ना कट करके यहाँ से इस तरह से जॉइंट रहने देंगे। तो इस तरह से जब आप इसे कपड़े पर अटैच करोगे तो ये बिल्कुल भी फैलेगा नहीं, ये अपना एग्जैक्ट शेप और साइज में रहेगा। तो इस तरह से ये देखिए मैंने दोनों नेक कट कर लिए हैं, आगे और पीछे के। जब भी आप नेक कट करें तो इस तरह से उसका जो कपड़े वाला पार्ट है उसे संभाल के आप रखें और इस तरह से करें तो बिल्कुल आपका सेम शेप कटिंग होगा।
अब यहाँ पे देखिए मैंने एक कपड़ा ले लिया है और जो नेक हमने कट किया था उससे लगभग एक एक इंच फालतू लिया है और उसे मैंने इस तरह से फोल्ड करके नेक के ऊपर स्टिच कर दिया। अब हमने जो फालतू कपड़ा है वो आधा आधा इंच छोड़ते हुए बाकी का कपड़ा कट करके हटा दिया है। अब जो ये पट्टी है, देखिए हमने जो लगाई थी ये थोड़ी सी एक्स्ट्रा हो रही है तो इसे हम बैक साइड से बिल्कुल नेक के शेप में कट कर लेंगे। और जो अब हमने ये पट्टी तैयार की थी वो इसके ऊपर सेट करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमेशा मैंने आपको आ, पहले पट्टी कट करके नेक बनाना बताया था, पर यदि आप कभी नेक कट कर लेते हैं तो किस तरह से आप उसे पट्टी के जो बुकरम है उसके साथ कैसे तैयार करें, तो ये मैंने थोड़ा डिफरेंट वीडियो बना के आपको दिया है। तो आप दोनों तरह से बना सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए स्टिच करने के बाद मैंने इस पर हल्के हल्के नॉच लगाए हैं और उसके बाद ये पट्टी हम जब पीछे पलटेंगे तो ये हमारा बहुत ही फिनिशिंग के साथ नेक तैयार हो जाएगा। तो यहाँ आप चाहें तो सिलाई चला सकते हैं और मैं यहाँ पर हैंड स्टिच यानी इस पर तुरपाई करूँगी हाथों से। और इसी तरह से मैंने बैक का नेक भी तैयार कर लिया है और उसके बाद इन दोनों जो शोल्डर्स हैं यानी कुर्ते के दोनों पार्ट हैं, उन्हें आपस में स्टिच कर लिया है। अब हम इस पर साइड में सिलाई देंगे तो इसके लिए देखिए जो एक तरफ हमने निशान लगाया था उसे डार्क किया और सेम वही निशान हमने दूसरी तरफ भी ले लिया। अब यहाँ पे सिलाई लगाने के बाद ये हमारा आ, तैयार हो चुका है फिटिंग के साथ कुर्ता। अब हमें इसकी स्लीव्स तैयार करनी है। तो देखिए स्लीव्स में मैंने सिंपल क्या किया, किनारी इसकी मोड़ी और जैसे ही कुर्ते में ऑलरेडी लगी हुई थी लेस, मैंने सेम लेस परचेज की है पाँच मीटर और ये बहुत आ, सस्ती मिल जाती है, टेन रुपीज़ मीटर मिल जाती है। तो मैंने अभी फ़िलहाल इसे स्लीव्स के बॉटम पे लगाया है। अब बॉटम पे लगाने के बाद देखिए स्लीव्स को मोड़ा, जितना भी आर्म होल था उसमें डेढ़ इंच प्लस किया, यानी सात इंच मैंने आर्म होल लिया था, तो साढ़े आठ पर इस तरह से निशान लगाकर और उस पर मैंने सिलाई चला दी और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दिया। अब ये दोनों स्लीव्स हमारी तैयार हो गई। इन दोनों को आमने सामने रखेंगे और इस पर अब हमें आगे की शेप देनी है, क्योंकि हमें जोड़ लगाना था स्लीव्स में तो उस समय हमने शेप नहीं दिया था। तो इस तरह से आमने सामने रख के रखें तो इससे आपका कभी भी गलत कटिंग नहीं होगी। तो आधा इंच की शेप मैंने दे दी है। अब जो स्लीव्स है हमें इसे जोड़ना है तो सेंटर से जोड़ेंगे। तो देखिए स्लीव्स को पहले हम सीधा कर लेंगे इस तरह से, चाहे तो आप निशान लगा लें ताकि आपको याद रहे कि फ्रंट पार्ट किधर है। तो फ्रंट पार्ट को फ्रंट पार्ट के साथ जोड़ेंगे जो हमने कटिंग की है डीप। और इस तरह से स्लीव्स को सीधा करने के बाद कुर्ते को उल्टा रखेंगे और जो आर्म होल वाला पार्ट है उसके अंदर इस तरह से अंदर डालने के बाद सेंटर से, यानी जहाँ शोल्डर है वहाँ हम स्लीव्स का सेंटर जो हमने नॉच लगाया वहाँ से इस तरह से रखेंगे और सेंटर से जोड़ना शुरू करेंगे। जब आप इस तरह से करेंगे तो स्लीव्स आपकी इवनली जुड़ेंगी। और जिस तरह से मैं बता रही हूँ, अगर आपने कटिंग की होगी तो आपकी एग्जैक्ट स्लीव्स जुड़ जाएंगी, ना ज़्यादा होंगी ना कम होगी।
तो अगर आपने कटिंग वाला पार्ट नहीं देखा है तो इससे पहले ही वीडियो मैं शेयर कर चुकी हूँ, आप वो ज़रूर देखें। और इस तरह से देखिए, ये स्लीव्स मैंने इसमें अटैच कर दी है। और ये मैंने एक तरफ़ करके दिखाया है, सेम इसी मेथड से मैं दूसरी तरफ़ की स्लीव्स भी जोड़ लूँगी। तो ये देखिए, दोनों स्लीव्स जुड़ चुकी हैं। अब मेरे को जो कुर्ता मैंने तैयार किया था, उसके मैंने साइड्स यानी चाक भी फोल्ड कर दिए हैं। अब जो नीचे हमने डेढ़ इंच मार्जिन दिया था कुर्ता फोल्ड करने का, वहाँ पर इस तरह से पहले एक निशान लगा लेंगे ताकि हमारी जब हम मोड़ें तो ये इक्वल हमारा दामन फोल्ड हो। तो इस तरह से इसमें हम निशान के अकॉर्डिंग इसको फोल्ड करेंगे और इस तरह से एक बड़ी बकेट चला लेंगे और बाद में हम इस पर तुरपाई कर लेंगे। आप चाहें तो मशीन से भी कर सकते हैं। और इसके ऊपर जब फिनिशिंग के बाद मैं ये इस तरह से जो मैंने आपको बताया पाँच मीटर मैंने लेस ली थी गोटा पट्टी की तो ये मैं बॉटम में लगा रही हूँ। क्योंकि कुर्ते के साथ आपने देखा था सिर्फ मुझे आगे के पार्ट के लिए लेस मिली थी, पर मुझे ये पूरे में लगानी थी, तो आगे और पीछे मैंने दोनों तरफ ये गोटा पट्टी की लेस अटैच कर दी है। अब मैं आपको मेन चीज़ दिखाती हूँ दुपट्टा तैयार करने का तरीका। तो देखिए दुपट्टे पे मैंने इस तरह से रैंडमली लाइन लाइन खींच ली है और ये जो हमारा पैंट वाला कपड़ा था उसमें से मैंने सात सात इंच, इंच चौड़ी दो पट्टियाँ कट की हैं और बाकी बचे कपड़े से मैंने ये एक एक लगभग डेढ़ इंच से थोड़ी सी कम, एक पॉइंट कम, ये मैंने छोट पतली पतली पट्टियाँ पूरी लंबाई में कट कर ली हैं। अब देखिए जो ये दुपट्टा है इसमें मैंने जो ये तिरछी लाइनें खींची हैं ये दिखाती हूँ आपको। साइड में मैंने करी है डेढ़ इंच पर लाइन और जो चौड़ाई में ली है ये लगभग चौदह इंच आपस में दूरी रखी है मैंने और इस तरह से तिरछी तिरछी लाइनें पूरे दुपट्टे पर खींच दी हैं। ये आप आ, थोड़ा कम या ज़्यादा आप थोड़ा पतली भी कर सकते हैं, जिस हिसाब से आपके पास कपड़ा बचा है उसके अकॉर्डिंग ये डिज़ाइन थोड़ा आप भर के भी बना सकते हैं और जिस तरह से मैंने बनाया है बारह से चौदह इंच का गैप रख के भी बना सकते हैं। तो सबसे पहले हमें ये तिरछा वाला जो पार्ट है यहाँ पर ये पट्टी लगानी है। तो देखिए जो ये हमने सवा इंच चौड़ी पट्टी ली थी उसे मैंने एक तरफ से मोड़ा और मोड़ने के साथ साथ ही मैं इसको दुपट्टे पे रखती जा रही हूँ और इसको अटैच करती जा रही हूँ। ये बहुत ही सिंपल तरीका है, बस बहुत ज़्यादा नहीं खींचेंगे, सिर्फ इसे इस तरह से फोल्ड करते जाएंगे और पूरी जो हमने लाइन खींची थी वहाँ तक इसको लगा देंगे। लगाने के बाद हम इसे इस तरह से मशीन को घुमाएंगे और जो दूसरी तरफ का कपड़ा है इसे भी हम अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड कर देंगे, यानी दोनों तरफ लगभग क्वार्टर क्वार्टर इंच हमारा फोल्ड हो जाएगा।
और जो किनार इसी तरह से बिल्कुल किनारी पर फोल्ड करते जाएँगे और इसको स्टिच करते जाएँगे। तो ये एक पट्टी जैसे मैंने लगाई है तो ये इसी तरह से हम पूरी तिरछी तिरछी लाइनों पर इसी तरह से पट्टियाँ लगा लेंगे। और लास्ट में जो हमने दोनों बॉर्डर्स के पास, जो गोल्डन लाइन के पास आप लाइन देख रहे हो, ये सीधी लाइन, इस पर भी सेम इसी तरह से हम पट्टी लगाकर बॉर्डर तैयार कर लेंगे। तो दोनों किनारों पर और जो ये चार पाँच मैंने ये तिरछी लाइनें खींची हैं, ये देखिए इस तरह से, ये मैंने इस तरह से अटैच कर लिया, आप देखिए, और इस तरह से ये मैंने दोनों किनारों पर भी पट्टी अटैच कर दी है। अब मैं आपको दिखाती हूँ जो साइड्स हैं, साइड में जो लटकन लगी हुई थी वो मैंने कट कर दी है क्योंकि मुझे ये बॉर्डर लगाना है। तो जो सात इंच चौड़ा मैंने बॉर्डर कट किया है प्लाजो वाले कपड़े से, इसे देखिए हम सीधा करके नीचे रखेंगे। दुपट्टा भी सीधा रखा हुआ है और जो पट्टी है वो भी सीधी रखी है और किनारे पे मैंने आधा इंच पट्टी को फोल्ड कर दिया है अंदर की तरफ़। और पूरी सिलाई चलाने के बाद लास्ट में भी मैंने इसे आधा इंच इस तरह से रॉन्ग साइड में मोड़ दिया। अब हम क्या करेंगे, इस पट्टी को पलट के आगे की तरफ़ लाएँगे और जब हम आगे लाएँगे तो हम कोशिश करेंगे आधा इंच हल्का सा, आधा इंच नहीं क्वार्टर इंच मैंने यहाँ पे देखिए दुपट्टे वाला जो हिस्सा है उसे ऊपर रख दिया है। इससे बिल्कुल पाइपिंग वाला लुक आ जाएगा और थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट भी दिखाई देगा। आपके पास अगर लेस ज़्यादा है तो आप यहाँ लेस भी लगा सकते हो। मैं सिर्फ़ एक साइड में लेस लगाने वाली हूँ तो इसीलिए मैंने एक साइड में इस तरह से पाइपिंग क्रिएट कर दी। अब जो हमने कपड़ा फोल्ड किया हुआ था उसे यहाँ पर इस तरह से हाथों से बिल्कुल फ्लैट करके सीधा कर लें, कोई भी इसमें झोल नहीं रहना चाहिए। और इस तरह से साइड सिलने के बाद हम किनारे पर फिर से इसे आधा इंच अंदर की तरफ़ मोड़ देंगे। फोल्ड करने के बाद हम इस पर सिलाई चलाएँगे। तो सिलाई चलाने के साथ साथ ही मैंने जो लेस ली हुई थी वो मेरे पास बची हुई है, तो मैं यहाँ पर लगा रही हूँ इस तरह से गोटा पट्टी की लेस। इससे बिल्कुल जो रेडीमेड वाला लुक है दुपट्टे में वो आ जाएगा। बिल्कुल जैसे बुटीक वाले तैयार करते हैं फ्रेंड्स, मैंने कोशिश करी है कि बिल्कुल सूट मेरा उसी तरह से तैयार हो। आजकल आपने ऑनलाइन देखा होगा बिल्कुल इसी तरह के सूट मार्केट में आ रहे हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम लेस को लगाते जाएँगे और कपड़े को अंदर की तरफ़ फोल्ड करते जाएँगे। और मैंने ये पाँच मीटर के करीब लेस ली थी फ्रेंड्स, और लगभग पौने दो मीटर के करीब लेस मेरी फिर भी बच गई है। और ये देखिए ये इस तरह से मैंने लगा दिया, ये पूरा दुपट्टा मेरा तैयार हो गया है। और इसी तरह से मैंने ये इधर वाला पार्ट भी तैयार कर दिया है। तो ये दोनों पार्ट मेरे जो दुपट्टे का दामन है दोनों तरफ़ का ये तैयार हो गया है। और ये जो प्लाजो पैंट है ये भी मैंने सिल ली है। इसका कटिंग मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ और स्टिचिंग बहुत बार आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ। सिर्फ इसके प्लाजो के पैंट के नीचे मैंने इसी तरह से सेम गोटा पट्टी लगा दी है। जो प्लाजो है, ये मैंने एक तरफ़ पट्टी रखी है फ्रंट साइड में और बैक साइड में मैंने लास्टिक दी है, साथ में इसमें पॉकेट भी तैयार की है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक दे दूँगी। आप पूरा वीडियो डिटेल में देख सकते हैं कि इसे इजीली कैसे सिल सकते हैं। तो ये देखिए, ये है इसका फाइनल लुक। जो कुर्ता है, ये देखिए, ये बनने के बाद कितना खूबसूरत लग रहा है। और साथ में ये प्लाजो और जो मैंने दुपट्टा तैयार किया, बिल्कुल बुटीक स्टाइल। तो ये साथ में लगने के बाद लग ही नहीं रहा है कि ये अलग अलग सारी चीज़ें रख कर क्रिएट किए गई हैं। और ये देखिए, ये साइड में मैंने दुपट्टा भी रखा हुआ है और लास्ट में मैं इसको पहनने के बाद का लुक भी आपको दिखा दूँगी। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। और ये है इसका फाइनल लुक। तो सिंपल से कुर्ते को मैंने एक बुटीक लुक दिया है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ उसे लाइक करें और शेयर करें। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसी तरह के नए नए वीडियोस देखने के लिए मेरे साथ बने रहें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।